नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है din bhar की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के कार्यक्रम में बोले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, कहा पूरी दुनिया इस बीमारी से लड़ रही है और भारत के सामने कई और चुनौतियां भी खड़ी हो रही हैं। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के विशेष कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि इस बीमारी से पूरी दुनिया लड़ रही है, भारत भी लड़ रहा है, लेकिन अन्य तरह की मुसीबत भी खड़े हो रहे हैं। कहीं बाढ़ की चुनौती, कहीं टिड्डी का कहर, कहीं ओलावृष्टि, असम की ऑयल फील्ड में आग, लगातार छोटे-छोटे भूकंप की खबरें। तो वहीं इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि कभी-कभी समय भी हमें परखता है, हमारी परीक्षा लेता है। कई बार अनेक कठिनाइयाँ, अनेक कसौटियाँ एक साथ आती हैं, लेकिन हमने ये भी अनुभव किया है कि इस तरह की कसौटी में हमारा कृतित्व उज्जवल भविष्य की गारंटी भी लेकर आता है। कर्नाटक की येदियुरप्पा सरकार का बड़ा फैसला, सातवीं तक की ऑनलाइन क्लास पर लगाया प्रतिबंध। जी हां, भारत में इस बीमारी का असर थमने का नाम नहीं ले रहा है। देश के हर राज्य में इस बीमारी के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इस बीमारी का सबसे अधिक प्रभाव महाराष्ट्र और राजधानी दिल्ली में देखने को मिल रहा है। इन दोनों जगहों पर मरीजों की तादाद तेजी से बढ़ रही है। वैसे देश में इस बीमारी के कारण कई स्कूल और कॉलेज ऑनलाइन माध्यम से क्लासेस चला रहे हैं और बच्चों को पढ़ा रहे हैं ताकि उनकी पढ़ाई का नुकसान ना हो। तो दूसरी तरफ कर्नाटक से खबर है कि सूबे की सत्ता पर काबिज येदियुरप्पा सरकार ने ऑनलाइन क्लास को लेकर एक बड़ा फैसला लिया है। आपको बता दें कि कर्नाटक सरकार ने बेंगलुरु में एलकेजी से कक्षा सातवीं तक की ऑनलाइन क्लास पर प्रतिबंध लगा दिया है। बीजेपी सरकार ने तुरंत इस फैसले को सूबे में लागू करने का आदेश दिया है। इससे पहले सरकार ने पाँचवीं तक के छात्रों के ऑनलाइन क्लास को लेकर बैन लगाया था। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने यूपी में शिक्षक भर्ती को लेकर बीजेपी सरकार पर बोला तीखा हमला, कहा नाक के तले होता रहा महाघोटाला। जी हां, कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने उत्तर प्रदेश की शिक्षक भर्ती को लेकर भाजपा सरकार पर हमला बोला और कहा कि सरकार की नाक तले सिस्टम में बैठे साठ-गांठ से महाघोटाला होता रहा है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने ट्विटर के माध्यम से एक चैनल का वीडियो पोस्ट करते हुए लिखा कि लाखों युवाओं ने परीक्षा दी, लाखों ने नौकरी की आस लगाई, लाखों ने साल भर इंतजार किया। उन्होंने आगे कहा कि बीजेपी सरकार की नाकों तले ये महाघोटाला सिस्टम में बैठे हुए लोगों की साठगांठ से होता रहा, साल भर इसे दबाए रखा। अब सरकार को परीक्षा में शामिल हुए मेहनती छात्रों व सफल हुए लोगों को जवाब देना ही होगा। आपको ज्ञात हो कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया की काउंसलिंग शुरू होते ही सवालों के विवाद को लेकर हाईकोर्ट के आदेश पर इसे रोकना पड़ा था। सरकार इसके खिलाफ डबल बेंच में गई थी। इसी बीच प्रयागराज में पकड़े गए गिरोह आरक्षण पर सवाल जैसे तमाम विवाद खड़े हो गए थे। विपक्ष इसको लेकर सरकार पर लगातार हमलावर है।
इस बीमारी से पूरी तरह बेहाल हुआ पाकिस्तान, लेकिन imran khan को सता रही है भारत की चिंता, कहा हेल्प के लिए हूं तैयार। जी हां, भारत की जनता इस बीमारी से बेहाल हो चुकी है। प्रधानमंत्री imran khan इस बीमारी को नियंत्रित करने में पूरी तरह फेल साबित हुए हैं। स्थिति बिगड़ते देख पाकिस्तान के शीर्ष कोर्ट ने इमरान सरकार को फटकारा है और इस बीमारी को गंभीरता से लेने के लिए कहा है। साथ ही तत्काल राष्ट्रीय कानून बनाने का आदेश दिया गया है। लेकिन इसके बावजूद प्रधानमंत्री imran khan अपना ध्यान इस बीमारी में फंसे हुए पाकिस्तानियों को बाहर निकालने के बजाय भारत पर दे रहे हैं। कर्ज पे डूबे हुए पाकिस्तान के प्रधानमंत्री imran khan ने इस बीमारी से लड़ने के लिए भारत की मदद की पेशकश की है। ऐसा लगता है कि imran khan अपनी खस्ताहाल अर्थव्यवस्था को भूल गए हैं। उन्होंने एक रिपोर्ट का हवाला देते हुए ट्वीट किया कि पूरे भारत में 34% परिवार बिना सहायता के एक सप्ताह से अधिक समय तक बचे नहीं रह पाएंगे। मैं मदद के लिए तैयार हूं और भारत के साथ हमारे सफल नकद हस्तांतरण कार्यक्रम को साझा करने के लिए तैयार हूं। इसकी पहुंच और पारदर्शिता को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सराहना मिली है।
इस बीमारी के कारण आर्थिक तंगी से जूझ रही उत्तराखंड सरकार ने खर्च में कटौती करने का किया निर्णय। जी हां, मुख्य सचिव उत्पल कुमार सिंह द्वारा इस संबंध में 2020-21 के लिए जारी किए गए निर्देशों में कहा गया है कि अतिरिक्त खर्चों के आलोक में प्रशासनिक व्यय में कमी लाए जाने के लिए गंभीर प्रयास अपेक्षित हैं। सिंह ने कहा कि पिछले एक दशक में कंप्यूटरीकृत होने से विभागों के कार्यभार में कमी आई है, जिसके दृष्टिगत बदले परिवेश में अनुपयोगी पदों को चिन्हित कर उन्हें समाप्त किया जाए और इन पदों पर कार्यरत कर्मचारियों को अन्य पदों या अन्य विभागों में समायोजित कर दिया जाए। निर्देश में कहा गया है कि इसके अलावा चिकित्सा तथा पुलिस को छोड़कर अन्य विभागों में यथासंभव नए पद न स्वीकृत करें तथा अपरिहार्य परिस्थितियों में बाह्य एजेंसियों से कार्य करा लिया जाए। इसमें रिक्त होने वाले चतुर्थ श्रेणी तथा अन्य तकनीकी पदों पर भी नियमित नियुक्तियां करने पर पाबंदी लगा दी गई है।